नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 25 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं, क्या इनको सरकारी नौकरी की प्राप्ति होगी? और आगे की ज़िंदगी में कोई बहुत विशेष तकलीफ तो नहीं, हथेली पर क्या अच्छे खराब योग हैं, इस विषय पर इनको पूर्णतः जानकारी चाहिए। तो निश्चिंत रहें, आपको सारी जानकारी मिलेगी, आपको सारा कुछ बचा बताया जाएगा वीडियो के माध्यम से। तो लाइक शेयर ज़रूर करें आप। तो सबसे पहले चीज़, क्या ये हथेली सरकारी जॉब के लिए उचित है? क्या इस हथेली पर योग है कि ऐसे व्यक्ति को सरकारी जॉब की प्राप्ति होती है? तो हंड्रेड परसेंट होती है। अगर ये लोग प्रयास करें तो लिखवा के लाए सरकारी नौकरी मिलनी ही है। अब यहाँ पर मैंने प्रयास वर्ड इसलिए यूज़ किया, प्रयास सभी को करना पड़ता है, चाहे वो छोटे तबके के नौकरी कर रहे हो या बड़े तबके के नौकरी कर रहे हो। तो इस बात को तो अब क्या आपको अपने जहन में बैठाना ही होगा कि आपको प्रयास करना ही पड़ेगा, जान लगाना ही पड़ेगा। अब योग के विषय में चर्चा करते हैं। तो उत्तम भाग्य रेखा हथेली पर, उत्तम सूर्य रेखा हथेली पर मौजूद, ग्रहों में अच्छी खासी स्ट्रेंथ, लेकिन कुछ बातों का, कुछ सावधानियों का रखना पड़ेगा आपको ख्याल। पहले तो देखिए कौन से ऐसे योग थे जिसके वजह से मेरे द्वारा ये बातें कही गई कि आपको सरकारी क्षेत्र से धन लाभ होगा। तो उत्तम भाग्य रेखा आपके, आपको फील होगी जबरदस्त भाग्य रेखा, ये वाली देखो, स्ट्रॉन्ग फेट लाइन, सुई की तरह पतली और कंटिन्यू बेसिस पर ये जीवन के लास्ट तक, ये देखो, और यहाँ से हल्की बृहस्पति तक जा रही है, एक आपके सैटर्न पर ब्रांच खुल रहा है, दो तीन ब्रांचेस ऐसे खुले हुए हैं। तो इस कंडीशन में सरकारी नौकरी मिलनी तय है, क्योंकि अगर आपकी फेट लाइन का ब्रांच बृहस्पति तक चला जाए और आपकी फेट लाइन सुई की तरह पतली हो, एकदम स्ट्रेट हो, और मूलतः इनके सारे ग्रहों में स्ट्रेंथ है, चाहे वो शुक्र हो, मंगल हो, बृहस्पति हो, सूर्य मरकरी हो, आपकी चंद्रमा हो, आपकी दोनों ही मंगल, मूलतः सारे ग्रहों में अगर स्ट्रेंथ हो तो व्यक्ति को सरकारी क्षेत्र से धन लाभ होना है, एक परमानेंट इनकम बनना है। सिर्फ ये भाग्य रेखा से ही ये बातें उचित थी कि व्यक्ति को मिल जाता है, लेकिन इसके उपरांत भी चीज़ें रुकी नहीं और आपके योग को प्रबल करने हेतु आपकी सूर्य रेखा भी बड़ी स्पष्ट आपके हथेली पर दिखी और दो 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 मात, दो दो सूर्य रेखा आपके हथेली पर मौजूद, एक और सूर्य रेखा आपकी आगे बढ़ते हुए नजर आ रही है। तो ये भी व्यक्ति के सरकारी क्षेत्र से धन लाभ की प्रबल अवस्था को बताती है।
तीसरी, बृहस्पति हल्की तंग थी तो इस पे बनने वाला एक स्क्वायर, ये भी सरकारी क्षेत्र से धन लाभ को या अथॉरिटी पोस्ट की प्राप्ति है तो बहुत ही कारगर योग माना जाता है। अभी इनकी 25वें साल की आयु है, 26वें साल के अराउंड एक बड़ी प्रगति के योग, तो 26 में 27 में बड़ी प्रगति, यहाँ पर देखो 29 में, तो मतलब 29 में तक आपकी स्थिति अच्छी है बिना किसी राहु लाइन के साथ। ये हल्की फुल्की है, बहुत नॉर्मल है, इसका मैं उपाय दे दूंगा आपको, ये करना कंपलसरी है। बाकी आपकी प्रोग्रेस लाइन बहुत ही उम्दा है। तो अगर व्यक्ति प्रयास करे सफलता तय है। बाकी आपकी फेट लाइन भी बड़ी पतली और एक सूर्य रेखा यहाँ से भी निकल रही है, तो बस प्रयास करने की आवश्यकता है। आप किस बात पर रखना होगा ख्याल, देखो सूर्य रेखा में उतनी कोई डिस्टर्बेंस नहीं है आपकी, वो सूर्य रेखा मुझे ठीक दिख रही है, हल्की फुल्की है तो हल्की फुल्की नॉर्मल कॉन्सेंट्रेशन को ये लो करती है। लेकिन बृहस्पति यहाँ से दबाव होने की वजह से, शुक्र में प्रधानता होने की वजह से व्यक्ति को अपने इंद्रियों पर नियंत्रण करने की आवश्यकता पड़ती है। अब इंद्रियों से संबंध है कि इंसान के दिमाग बहुत भटकते हैं, वो नहीं भटकना चाहिए और कोशिश करना है कि दूर रहना है हर एक सामाजिक अतत्व से। अब आप समझिए मैं क्या बोल रहा हूँ कि इंसान थोड़ा लापरवाही करते हैं, बिगड़ सकते हैं, इनकी अट्रैक्शन हो सकती है गलत डायरेक्शन में, जो कि इनके लिए हानिकारक होगी। तो ये एक तो ज्ञान की कमी, दूसरी प्रबल शुक्र जो कि आपको ढकेलता है लग्जरी के सुख के तरफ, आपको चमक धमक के पीछे कहीं ना कहीं आप जिस भी, चाहे आप पुरुष हो या स्त्री हो, आप कहीं ना कहीं आकर्षित होंगे अपने अपोजिट जेंडर के लिए। तो ये चीज़ें आपको नियंत्रण करनी पड़ेगी। इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि मुझे इसका कंट्रोल करना है किसी भी तरह। तो इस बात का सिर्फ आपको रखना पड़ेगा ख्याल, बाकी चीज़ें बहुत ही सुंदर आपके हथेली पर। उनका क्वेश्चन इसी के रिगार्डिंग था, तो मैं आपको 28 साल तक मैंने फ़ोन पे ही बताया था, अभी भी बता रहा हूँ कि मेहनत करोगे सफलता मिलेगी, नहीं करोगे हमारा कुछ नहीं लोगे। लिखवा के लाए हो, मेहनत करोगे तो कोई कोई लोग को बहुत घिसना पड़ता है, आपको बहुत घिसना नहीं पड़ेगा, आपकी सफलता जल्दी मिल जानी है। तो ये इनके क्वेश्चंस थे। बाकी इनके हथेली का भी मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा। तो अच्छी चीज़ें तो मैंने द्वारा दिखा ही दी गई। अभी पाम के शेप पर बात करते हैं तो स्क्वायरिस हथेली है, बहुत महत्वाकांक्षी होते हैं, जिद्दी किस्म के इंसान होते हैं। मूलतः सारे ग्रहों में स्ट्रेंथ है, बृहस्पति को छोड़ के तो 65% राज्यों का फल आ रहा है, जो कि बहुत ही उम्दा है। हथेली गद्देदार है, गुलाबी है, तो महालक्ष्मी कारक अवस्था अच्छी बनी हुई है, लक्ष्मी की कृपा इन लोगों को बनी रहती है, पैसे की दिक्कत नहीं होती है। और गुलाबी है तो ये तो कंफर्म वाली बात है। अभी बात करता हूँ इनके थंब के तरफ। तो सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के लिए या किसी भी बड़े पद पे बैठने के लिए या कहीं से भी पैसे अर्जन करने के लिए या अपने अंदर लोगों को काम करवाने के लिए, मतलब होता है ना कि आप किसी संस्था के लीडर या आपके अंदर काम करने वालों की संख्या आप उसको कैसे मैनेज करोगे, तो उसके लिए आपकी थंब की बड़ी आवश्यकता पड़ती है।
थंब आपका स्ट्रांग होना चाहिए, तभी आप में मैनेजिंग क्वालिटी रहती है, तभी आप में एक इंस्पायरिंग क्वालिटी रहती है, जिसको दो देख के लोग इंस्पायर हो पाएँ। क्यों पुलिस वालों का थंब बहुत स्ट्रांग पाया जाता है? क्योंकि उनमें रहती है ये, उनमें पोटेंशियल होनी चाहिए ताकि आपको देख के लोग अपने आप को सेफ फील करें कि मेरा लीडर अच्छा है, मैं जिसके सामने हूँ या जो मेरी रक्षा कर रहा है वो काफ़ी हिम्मती है। तो थंब आपकी इच्छा शक्ति को दर्शाती है, आपकी तर्क शक्ति। तो इच्छा शक्ति बहुत शानदार है, तर्क शक्ति भी बहुत बढ़िया है और ये लाइंस आपके हथेली पर मौजूद है। पहले इंसान को अपनी ज़िंदगी को सेट करना है, फिर बहुत डिज़ायर्स लेके आप धरती पे आए हैं और उसको पूरा करने के लिए आपको प्रयास करना पड़ेगा। शुक्र प्रधान होने की वजह से व्यक्ति थोड़े आलसी हो सकते हैं, तो उसको, उसके लिए आप प्रयास करें, दम लगा दे, जान लगा दे। एक लाइन है, एक और यवाकृति बन रही है, तो व्यक्ति को जब सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी, इनको सपोर्ट मिल जाना है। यहाँ से हल्की हल्की दिक्कतें हैं तो इंसान थोड़ा अंदर से कमज़ोर फील कर सकते हैं, ये बहुत नॉर्मल है। तो ये तो हो गई थंब के विषय में कुछ बातें। समझदारी के लूप भी अच्छी बन रही है तो व्यक्ति समझदार है, बट डिसीजन मेकिंग प्रॉब्लम। तो डिसीजन मेकिंग सही तरीके से करना है, सोच समझ के कार्य करना है, हड़बड़ा के कार्य नहीं करना। पैसे खर्च की स्थिति आपके लिए मुझे ज़्यादा अच्छी बता रही है। व्यक्ति के आय से ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं, तो खर्च पर नियंत्रण करने की आपको आवश्यकता है। बाकी खड़ी लाइंस मौजूद है तो इंसान बहुत अच्छे हैं, दिल में किसी के प्रति कोई मैल नहीं, कोई गलत भावना नहीं, तो ये चीज़ें तो बहुत अच्छी हैं। बृहस्पति फिंगर बड़ी है, ईगो हर्ट की प्रॉब्लम है, बातें तुरंत लग जाएंगी दूसरे की, तुरंत गुस्सा आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर से एक बृहस्पति कमज़ोर होने की वजह से प्रारंभिक समय में लोग अज्ञानी जैसा व्यवहार करते हैं। तो अज्ञानी जैसा व्यवहार करने की आवश्यकता नहीं है। कोशिश करिए समझने के लिए, कोई आपके बड़े हैं या कोई आपके गुरु अगर आपको कुछ समझाएंगे तो आपके भलाई के लिए ही। ईगो इस पे, इसको ईगो पर नहीं लेना है। और आपकी सैटर्न और सन की अटैचमेंट है तो कैलकुलेटिव है, बड़े ईमानदारी से अपने कार्य को करते हैं, नियमित रूप से ज़िंदगी को जीते हैं आप, इसमें कोई कहीं संदेह नहीं है। सूर्य की भी हल्की टेंड कर रही है तो कोई ना कोई टैलेंट आपके अंदर होता है जो आपको पैसे कमवाता है आपकी ज़िंदगी पर। फिर देखिए इनके बुध, तो बुध हल्की छोटी जा रही है तो यहाँ से निर्णय लेने में ऐसे व्यक्तियों को बहुत दिक्कत होता है। तो प्रारंभिक समय में डिसीजन मेकिंग तो चौपट ही रहती है, तो कोई भी अगर आपके बड़े कुछ बताएं तो उस बात को समझना है, ना कि अदरवाइज लेना है। इसमें होता क्या है ना, एक तो आपकी मंगल दोनों अच्छी है तो ओवर पराक्रमी थंब बहुत अच्छा है, तो स्ट्रांग व्यक्तित्व, बुध फिंगर छोटे होने की वजह से ऐसे लोग जल्दी किसी पर ट्रस्ट करते ही नहीं है। ट्रस्ट कर भी रहे तो उनकी बातें नहीं समझते। तो बातें समझने की आवश्यकता है आपको, क्योंकि आपके भलाई के लिए ही चीज़ें बताई जाएंगी। बाकी कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी अवस्था आपके तले पर मौजूद है। यहाँ से दबाव है तो इसके रिगार्डिंग मैं आपको उपाय दूंगा। और इस केस में इंसान अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ा नहीं पाता, तो आपको मेहनत करना पड़ेगा। फिलहाल ये आपकी तीस वर्ष तक तो आपकी ज़िंदगी पर ज़रूर साथ है, लेकिन एक राहत की बात यह है कि इस पर स्क्वायर डेवलप कर रहे हैं, ये खुशी की बात है। इसमें क्या होता है ना, इसमें होता है कि इसकी नेगेटिविटी को दूर करने में सहायक, जो बृहस्पति का नेगेटिव इम्पैक्ट आपके ज़िंदगी पर पड़ रहा है ना, उसको ठीक करने हेतु तो ये कहीं ना कहीं सहायक है। लेकिन फिर भी इतना भी नहीं है कि आप मेहनत नहीं करेंगे तो आपको सफलता मिल जाएगी, तो आपको प्रयास करना पड़ेगा। बाकी सेवाभावी नेचर है, अच्छे इंसान है आप, दिल में अच्छी भावना है लोगों के प्रति, स्क्वायर भी बन गया जो कि आपकी अथॉरिटी पोस्ट की परिचय करा रही है, साथ साथ आपको आपको बृहस्पति के नेगेटिविटी से दूर रख रही है। तो ये तो हो गया बृहस्पति के बारे में। यहाँ से दबाव व्यक्ति मेहनती, मेहनत का फल मिल जाएगा सिक्सटी परसेंट के राउंड। और जीवन के लास्ट पीरियड में ना फेट लाइन बड़ी ज़बरदस्त है आपकी, ज़बरदस्त फेट लाइन। तो इस केस में व्यक्ति के लास्ट तक भाग्य का साथ इनको मिलता है, ये एक अच्छी बात है। और भाग्य रेखा का ब्रांच आपके शनि पर्वत पे जाना ही आपकी सरकारी क्षेत्र से धन लाभ को दर्शाती है। तो ये तो कन्फर्म है कि आपको सरकारी क्षेत्र से धन लाभ होगा। आप मेहनती व्यक्ति हैं, बस आपको मेहनत करके निकल जाना है। तो भाग्य रेखा आपकी है बढ़िया, एक देख लो कन्फर्म यहाँ से गई, फिर इधर से भी बनी है, तो भाग्य रेखा के रिगार्डिंग दिक्कतें नहीं है। लाइन ऑफ एजुकेशन ठीक ठाक है, दो दो बनी हुई तो इंसान समझदार होते हैं, समझदारी से काम करेंगे तो चीज़ों को समझ जाएंगे। आईक्यू लेवल अच्छी होती है, कोई भी चीज़ को समझने की जो क्षमता है ना वो अच्छी पाई जाती है आप में। और एक तो पैतृक संपत्ति का अच्छा साथ, बाकी एक सूर्य रेखा, तो जॉब तो होना ही है। और यहाँ से एक स्क्वायर बना हुआ है तो व्यक्ति बस प्रयास करो। देखो मैं कभी भी आपको गलत जानकारी नहीं देता, मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि अगर आपकी नंबर अच्छी आनी है ना तो आप थोड़ा और अच्छा ले आओ, कट ऑफ पे मत लटको जाके, क्योंकि आपके साथ कंपटीशंस देने वाले और भी व्यक्ति हैं। अगर आप जान लगा के प्रयास नहीं करेंगे तो आपको सफलता कैसे मिलेगी? सफलता तो तय है, लेकिन प्रयास करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्या पता आप सीट कम निकले और फॉर्म बहुत लोगों ने भर दिया, क्या पता आपके भाग्य से प्रबल उन सौ का भाग्य हो जिनका सिलेक्शन हो रहा हो। तो आपको मेहनत में कमी नहीं करनी है। बाकी सूर्य रेखा अच्छी है, आज ना कल आपको नौकरी तो होनी है, लेकिन पर वही बात है, प्रयास तो आपको करना पड़ेगा। नहीं करोगे कुछ नहीं लोगे हमारा आप। सूर्य प्रबल है तो व्यक्ति को नेम फेम चाहिए, ये लोग नेम फेम के लिए कार्य भी करते हैं, इनको नेम फेम मिलता भी है इनके ज़िंदगी पर। यहाँ से खड़ी लाइन से मौजूद है तो इंसान इतने तेज तर्राक जरूर होते हैं जो अपनी बातों को समझा पाए दूसरे को, इतने तेज होते हैं कि आप पैसे कमा पाओ। जो इंसान अपनी बातों को, अपनी भावनाओं को दूसरे को समझा देना, वो इंटेलिजेंट है, वो कहीं ना कहीं अपने जीवन पर सक्सेस कर लेता है, चाहे वो कोई भी कार्य करे। बातें तो यही होती है ना कि आप क्या बोल रहे हो, अगर आप सही बोलोगे तो आपकी बातें लोगों को समझ में आएंगी, अगर आप सही बोल रहे हो, आपकी बातें समझ में आ रही है तो लोग उसका आपको चार्ज भी पे ज़रूर करेंगे, चाहे आप कोई भी कार्य करो। तो ये वाले इंसान जो होते हैं ना, ये बहुत तेज होते हैं, ये जैस बहुत अच्छी तरीके से चीज़ों को समझते हैं, उसी तरह लोग उस पर डिलीवर करते हैं। और शन और मरकरी अच्छी है तो बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले पर्सन है आप।
दोनों ही मंगल आपके हथेली पर बढ़िया, तो एनर्जी के हिसाब में कोई कमी नहीं। प्रशासनिक विभाग के बहुत ही उम्दा योग हथेली पर मौजूद। अगर आप प्रशासन से जुड़ा हुआ कार्य करें या प्रशासनिक क्षेत्र में कोई काम करें तो आपको उन्नति मिलती है। मंगल कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी को दर्शाती है। स्वस्थ रहोगे, स्वास्थ्य में विशेषकर परेशानी नहीं होगी आपकी। और मंगल बहुत बढ़िया है तो व्यक्ति एनर्जेटिक होता है बहुत ज़बरदस्त। इनमें एनर्जी की कमी नहीं होती, ये लोग अपने कार्य को बहुत ही अच्छे तरीके से कर पाते हैं। और मंगल अच्छा हो तो फिर लॉजिकल भी है, मंगल अच्छा हो तो फिर ये लोग हठी भी होते हैं, ज़िद्दी भी होते हैं। करना है तो बस करना है। अब स्वास्थ्य, ये मत सोचना कि गुरुजी ने कह दिया आपको स्वास्थ्य की परेशानी नहीं होगी तो लग जाओ भिड़ जाओ, ऐसे में कि आपको स्वास्थ्य की परेशानी हो ही जाए, ऐसा मत करना। लापरवाही नहीं बरतना, लेकिन जनरली ये लोगों की प्रतिरोधक क्षमता अच्छी पाई जाती है। तो मंगल बहुत बढ़िया और आपकी चंद्रमा भी बहुत अच्छी। तो इस केस में व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने जीवन पर एक अच्छी सक्सेस को पा लेते, पैसे की फ्लो अच्छी बनी रहती है, कुछ यात्राएँ जीवन पर रहेंगे, कुछ विदेशी यात्राएँ भी दिख रही हैं हमें। और चंद्र अच्छा है तो इंसान बहुत अच्छे है, चंद्रमा अच्छा है तो ज़िंदगी मज़े में निकल जानी है, पैसे की फ्लो फ्लो अच्छी बनी होती है आपके ज़िंदगी पर। और चंद्रमा अच्छा तो इंसान बहुत अच्छे व्यक्तित्व के होते हैं, नो डाउट। केतु पर्वत पे एक फिशनुमा आकृति जो कि बहुत क्लियर नहीं है, प्रबल नहीं है, अगर ये बढ़ेगी तो आपको बेनिफिट देगी, फिलहाल तो पूरी कंप्लीट नहीं है। शुक्र बहुत ज़बरदस्त, इसलिए मैंने कहा इंद्रियों पर कंट्रोल रखना, इसकी एक नेगेटिविटी भी होती है। 25 साल तक की ज़िंदगी में ना व्यक्ति बहुत सी चीज़ों में कार्य करता है, बहुत इनके दिमाग जो है ना भटकते बहुत ज़्यादा है, तो भटकाने की आवश्यकता नहीं है। वैसे शुक्र बहुत बढ़िया है, इंसान की ज़िंदगी भर दिक्कतें नहीं आनी, शादी के बाद एक भाग्योदय, लेकिन प्रारंभिक समय में इस बृहस्पति के हिसाब से आपको संभलना पड़ता है, आपको चीज़ों को देख के चलना पड़ता है। तो कोशिश करना है कि फालतू चीज़ों से दूर रहा रखूँ अपने आप को, कोशिश करना है कि जो मैं बता रहा हूँ उस बात पर अमल करें। ऐसे शुक्र बहुत ज़बरदस्त है, मनी की ही लाइन्स मौजूद है, तो व्यक्ति की ज़िंदगी पर पैसे की फ्लो अच्छी बनी रहती है। फिर देखिए यहाँ से दो तीन लाइन से तो लग्जरी लाइफ का सुख भी मुझे दिख रहा है, और मंगल रेखा बड़ी ज़बरदस्त और जीवन रेखा गदर है, कमाल की है, सेवेंटी फाइव ईयर की प्लस है, दीर्घायु सेंस में बातें मिल रही हैं हमें। और मंगल बहुत बढ़िया होने की वजह से ओवर पराक्रमी, कुछ स्क्वायर्स वगैरह भी बने हुए हैं जो कि आपके प्रॉपर्टी के सुख को दर्शा रहे हैं। और ये मंगल इतना कैपेबल है ना कि आपको प्रॉपर्टी मिलेगा, ये लोग फालतू का टेंशन लेने वाले भी नहीं है, हल्की सी लाइन है। शुक्र पर भी कुछ स्क्वायर्स वगैरह बने हुए हैं तो व्यक्ति को ये भी बेनिफिट कराता है इनकी ज़िंदगी पर। और जीवन रेखा के विषय में तो बता ही दिया गया हमारे द्वारा। प्रारंभिक समय में कुछ दबाव था, लेकिन डिग्री पूरे करने के अच्छे योग आपके हथेली पर मौजूद थे। 28 वर्ष तक, 28 से 30 वर्ष तक जॉब मिलने के बहुत ही अच्छे चांसेस हैं। 126 में बन रही है, एक आपकी तकरीबन 29 में बन रही है। इतनी स्ट्रांग राहु लाइन नहीं है कि आपको प्रभाव डाले, कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आगे भी बहुत अच्छी राहु लाइन नहीं मुझे दिख रही है, नॉर्मल है तो इसका उपाय दे दिया जाएगा। छत्तीसवें वर्ष में भी एक तरक्की का योग मुझे दिख रहा है, छत्तीसवें सैंतीसवें फिर आपकी ज़िंदगी स्मूथ है। कुछ फोर्टी ईयर्स में एक दिक्कत है आपकी ज़िंदगी पर, उस समय संभलना है। एक दिक्कत आपकी फोर्टी सिक्स ईयर में है, फिर आपकी ज़िंदगी बहुत स्मूथ है, ज़िंदगी मज़े में निकल रही है। तो इसके रिगार्डिंग कुछ मैं आपको उपाय ज़रूर दे दूंगा। तो छब्बीस से उनतीस आपका गोल्डन पीरियड है।
माइंड रेखा बहुत अच्छी, दिमाग के तो बहुत तेज तराक है, बट ओवर कॉन्फिडेंस में निर्णय नहीं लेना है। प्रारंभिक समय में यव था जो कि आपको कंसंट्रेशन में प्रॉब्लम करता है, वो चीज़ें निकल चुकी हैं। छब्बीस वर्ष से ये चीज़ें अच्छी हैं आपकी, चौबीस वर्ष के बाद से। इमोशनल है लेकिन बहुत ज़्यादा इमोशनल नहीं है। हाँ, अभी जो आपका इस प्रगति पर है इसमें इंसान इमोशनल दबाव से घिरा रहता है। कुछ ऐसे ज़िंदगी पर घटनाएं घटती हैं जिसकी वजह से व्यक्ति को लगता है कि कोई मुझे धोखा दे रहा है, कोई मुझे परेशान कर रहा है। कहाँ हो रहा है वो भी क्लियर कर दो। शुक्र बहुत बढ़िया है, दूर रहना, फालतू की चीज़ों से दूर रहना, नहीं तो परेशानी आपकी आनी है, क्योंकि आपकी हार्ट लाइन पर ना यवा आकृति बनी हुई है, तो व्यक्ति को कहीं ना कहीं बहुत धोखा मिलता है, बहुत दबाव में ये रहते हैं। तो अब ये चल रहा है आपका, ये एज आपका अभी जस्ट ख़त्म ही होने वाला है, पच्चीस वर्ष तक ये ख़त्म हो जाएगा कंप्लीटली। यहाँ भी देखो हल्की सी बनी हुई है, सत्ताईस वर्ष तक है, उसके बाद से चीज़ें नॉर्मल है। सत्ताईस वर्ष तक यहाँ पर मैं दिखा दूँ आपको, यहाँ तक, उसके बाद से चीज़ें नॉर्मल है। तो बैलेंसिंग डिस्टेंस अच्छी है तो संभाल तो लो गई, बट फालतू का टेंशन लेने से क्या फ़ायदा। एक समझदार व्यक्ति हमारे बातों को समझ रहा होगा तो दूर रहो। ये था इनकी हार्टलाइन माइंड रेखा के विषय में। ओवर कॉन्फिडेंस में कोई भी निर्णय नहीं लो। भाग्य रेखा बड़ी जबरदस्त, ये तो मैं इसका कायल हूँ, जबरदस्त भाग्य रेखा। और मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग छत्तीस के बाद अपना खुद का घर बना लोगे, लिख के ले लो। और बृहस्पति अच्छी है तो कहीं ना कहीं आपको अथॉरिटी पोस्ट भी मिल जाएगी। और आपकी जो है ना ये सूर्य रेखा बड़ी अच्छी ब्रांच बन रही है, भाग्य रेखा बहुत अच्छा। देखो हथेली पे आपकी बहुत शानदार अवस्था बनी हुई है। अगर आपको सक्सेस नहीं मिलेगा तो आपकी गलती होगी, आपको सक्सेस नहीं मिलेगा तो आपने मेरे बातों को फॉलो नहीं किया होगा। तो सक्सेस मिलना तय है, बट फॉलो करना भी जरूरी है। कुछ इरिटेशंस के लाइन भी है, व्यक्ति फालतू के टेंशन या गुस्सा भी करता है। बाकी मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग हथेली पर मौजूद है, तो व्यक्ति को एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी का साथ मिलता है। बुद्ध रेखा बन रही है, बिजनेस के योग भी डेवलप करेंगे। फिलहाल तो बिजनेस का मैं सजेशन दूंगा ही नहीं, फिलहाल नौकरी की तरफ ही कंसंट्रेट करिए। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।